प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस वीडियो में माइंड CONDITIONING PART-2 के बारे में चर्चा करूंगा। माइंड को हम कैसे डेवलप करते हैं, माइंड कैसे काम करता है, ह्यूमन ब्रेन की कैपेसिटी क्या होती है। बेसिकली ह्यूमन ब्रेन की कैपेसिटी जो है कहा जाता है अनलिमिटेड है, इसका फुल पोटेंशियल अनलिमिटेड है। अगर इसको यूटिलाइज़ किया जाए तो मिरेकल हो सकता है। ब्रेन दो तरह का होता है, एक लेफ्ट ब्रेन, एक राइट ब्रेन। लेफ्ट ब्रेन जो है उसका इंक्लिनेशन साइंस के तरफ होता है, वो साइंस के बारे में ज़्यादा चिंतन करता है, ज़्यादा सोचता है। राइट ब्रेन स्पिरिचुअलिज्म, आध्यात्मिकता के बारे में ज़्यादा सोचता है। और ये दोनों ब्रेन ऐसे ऐसे काम करते हैं। कहा जाता है कि लॉर्ड कृष्ण, भगवान कृष्ण अपने ब्रेन का 100% यूटिलाइज किए थे। नॉर्मली ह्यूमन बीइंग अपने ब्रेन का पूरे लाइफ में maximum utilise ten to twenty five percent ही कर पाता है, और कॉमन मैन 2% से 4% यूटिलाइज कर पाता है, कोई full potential of his brain utilise नहीं कर पाता है। कृष्ण भगवान एक एक्सेप्शनल थे और उन्होंने कहा जाता है कि 100% ब्रेन का यूटिलाइज किया जाता था, इसलिए वो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, वर्तमान, पास्ट और भविष्य, ये सभी जो है वो जानते थे क्या होने वाला है, पास्ट में क्या हुआ, पहले जन्म में कौन क्या था, उनको सब पता होता था। इसीलिए महाभारत की लड़ाई में उन्होंने अपने ब्रेन का यूटिलाइज़ किया, सब कुछ पता था कि कब क्या होने वाला है, उसके आधार पर अपना प्लानिंग करवाते थे और अर्जुन के माध्यम से वही प्लानिंग करवाते थे और जिसके पक्ष में थे उसके साथ इस तरह की प्लानिंग करते थे, जिसलिए बिना हथियार उठाए महाभारत में पांडवों की इन्होंने जीत करा दी। ये भी कहा जाता है कि बच्चे अपने जन्म से लेकर 7 वर्ष की उम्र तक 75% ब्रेन का उनका ग्रोथ हो जाता है। 3/4 ब्रेन का ग्रोथ उनका 6 वर्ष की उम्र तक हो जाता है। इसलिए कहा जाता है कि 6 टू 7 ईयर्स से देर तक जो भी बच्चे सीखते हैं उनके पूरे जीवन का वो फाउंडेशन होता है। और 7-8 ईयर्स से लेकर के 18-19 ईयर्स तक जो होते हैं उस फाउंडेशन के ऊपर जीवन की उनकी पूरी इमारत होती है।
ह्यूमन बीइंग सभी आदमी को करीब करीब थोड़ा कम ज़्यादा करीब करीब बराबर ही ब्रेन होता है। कोई कहता है कि हमको ब्रेन कम है, वो गलत है, ऐसा होता नहीं है। ब्रेन का डेवलपमेंट हम कैसा कर्म करते हैं, कितना मेहनत करते हैं, कितना हार्ड लेबर करते हैं, उस पर डिपेंड करता है। क्योंकि हार्ड लेबर का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। हार्ड लेबर करने से ब्रेन को यूटिलाइजेशन बढ़ाने से ब्रेन कैपेसिटी बढ़ जाती है। अब ब्रेन काम कैसे करता है? ब्रेन जो है गीगो प्रिंसिपल पर काम करता है। गीगो क्या है? GIGO garbage in garbage out, या कह लीजिए गुड इन गुड आउट। अगर ब्रेन में कचड़े भरे जाएंगे तो उसे जो निकलता है एक्शन के रूप में वो कचरा ही होता है। तो गार्बेज अगर इन करेंगे तो गार्बेज आउट होगा। अगर ब्रेन में हम अच्छी चीज़ डालेंगे तो अच्छी चीज़ ही निकलता है। इसके पहले काफ़ी चर्चा हो सकती है कि जैसा बीज बोया जाता है वैसा ही फसल उगती है। नहीं अच्छा बोने से अच्छा, खराब बोने से खराब। और कुछ बीज नहीं बोया तो समाज से जो गंदी चीज़ें हैं, वाइल्ड ग्रास जो जंगली घास है, वो ब्रेन में उग जाती है। संगत का जीवन में बहुत प्रभाव पड़ता है। पहले चर्चा कर चुका हूँ कि संगत का जीवन में सेवेंटी परसेंट प्रभाव पड़ता है। अगर कोई वाइन नहीं पीता है लेकिन वाइन के दुकान पर जाता है, अथवा ले लें कि हर आदमी, हर वाइन पीने वाला करीब करीब पहला वाइन का विस्की, पहला ग्लास ऑफ वाइन विस्की वो फ्री ऑफ कॉस्ट ही लेता है, संगत में लेता है। हर सिगरेट पीने वाला पहला सिगरेट फ्री ऑफ कॉस्ट ही पीता है, वो भी संगत में ही पीता है। एक संगत एग्जाम्पल देख बताते हैं कि एक पोल्ट्री फार्म में, मुर्गी फार्म में एक जो है ईगल का बच्चा, चील का बच्चा चला जाता है, उनके साथ बचपन से जीवन गुजारने लगता है। जैसे मुर्गी के बच्चे उछल उछल करके चलना सीखते हैं, वो चील का भी बच्चा उछल उछल करके चलना सीख लेता है। लेकिन वो तो ची, चील का बच्चा था, ईगल था। उसका जो एक बार किसी ने पहचाना कि ये तो चील है, इसकी तो कैपेसिटी आकाश में उड़ने की है, तो उसको पहाड़ों के ऊपर ले जा करके और थोड़ा प्रैक्टिस करा करके पहाड़ से फेंक दिया गया। तो देखा कि अरे मेरी दुनिया तो बहुत ऊंची है, और वो जो है मरता क्या नहीं करता, वो जो उड़ने लगा और आकाश की सैर करने लगा। इस तरह जो है कंपनी का प्रभाव ये पड़ता है और अच्छे कंपनी में जाने में वो आदमी का प्रभाव अच्छा अच्छा पड़ता है, सुधर भी जाता है। एक बैंक रोबरी केस में जब डकैती करने वाले ने जब पकड़ाया तो उसको इंट्रोगेशन लिया गया तो बताया कि ये बैंक रॉबरी के तरीके वो किताबों से सीखा है, कोई नॉवेल पढ़ के वो सीखा था। एक लड़का अपने दोस्त को छोटी सी बात में चाकू मार देता है। चाकू मारने के बाद जो है पुलिस इंट्रोगेशन में वो बताता है कि किसी फ़िल्म में वो नाइफ्स कैसे मारा जाता है, क्यों मारा जाता है, वो वहीं से वो सीखा था और अपने दोस्त को छोटी सी बात में वो नाइफ्स मार देता है। ये है संगत का प्रभाव और मूवी का प्रभाव और किताब का प्रभाव। एक स्थान का प्रभाव बता रहे हैं, स्थान का प्रभाव कैसे पड़ता है। कृष्ण भगवान कुरुक्षेत्र को ही महाभारत के लिए क्यों चुना, इसके पीछे भी एक कहानी है। कहानी ये है कि दो भाइयों में एक छोटा सा ज़मीन के टुकड़ा के लिए काफ़ी झगड़े हो रहे थे। एक भाई ने दूसरे भाई को छोटे से ज़मीन के टुकड़े के लिए जान से मार देता है। जब ये चीज़ कृष्ण भगवान को पता चली तो उन्होंने सोचा कि महाभारत में भी अपने संबंधियों को ही मारना है और इससे स्थान कोई बढ़िया हो नहीं सकता है महाभारत के लड़ाई के लिए। इसलिए महाभारत का सॉरी, कुरुक्षेत्र का चुनाव हुआ महाभारत के लड़ाई के लिए। ये स्थान का परिवार प्रभाव होता है। स्थान का प्रभाव बताता हूँ एक और, श्रवण कुमार अपने माता पिता को लेकर के सभी तीर्थ कराने जा रहे थे। गर्दन पर लेकर के वो माता पिता को लेके जा रहे थे तीर्थ स्थान कराने। तीर्थ स्थान कराते करा कराने जाते जाते रास्ते में उनको एक भावना आ रही है कि क्या ये हम काम कर रहे हैं, गर्दन पर धो करके तीर्थ स्थान करा रहे हैं, कोई काम है? ये तो बहुत अनुचित काम है, इसको हमको छोड़ देना चाहिए। माता पिता को बोले कि आप लोग उतर जाइए, अब हम तीर्थ स्थान नहीं करवाने वाले हैं, हैं अब बहुत हो गया। उसके बाद माता पिता सोचे कि हमारा बेटा, मेरा पुत्र ऐसा बोल सकता है क्या, असंभव, असंभव। तो उन्होंने उससे कहे कि ठीक है, हम लोग तीर्थ स्थान नहीं जाएंगे, तीर्थाटन नहीं करेंगे, आप हमको यहाँ से कुछ दूर पर जाके छोड़ दो। कुछ दूर पर जब छोड़ने गए तो देखे कि ओ हो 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 माता पिता के साथ हमने कितना गलत शब्द का गलत विचार अपने मन में लाया। तो उन्होंने बहुत ही माता पिता से क्षमा याचना की, माफ़ी मांगी है। माफ़ होने के बाद फिर उन्हें पूरे तीर्थ यात, तीर्थ यात्रा उन्होंने कराया। पानीपत में भी बहुत लड़ाइयाँ हुई। पानीपत भी कुरुक्षेत्र के बगल में ही है, वहाँ भी ऐतिहासिक बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई। तो स्थान का भी बहुत प्रभाव पड़ता है। इसलिए कहा जाता है कि बच्चों को धर्म स्थान में बच्चों को मंदिर में ये ले जाना चाहिए, वहाँ बहुत अच्छी भावना का, अच्छे विचार का उत्पत्ति होता है, पालन होता है। कोई अगर चोर भी मंदिर में जाता है तो वो बार बार भगवान के सामने नत होने नतमस्तक होते होते नत उसके में विनम्रता आ जाती है। अब विनम्रता ही सफलता की जननी है, ये विवेकानंद ने बोला है। इस तरह जो है बच्चों को सत्संग में बैठाना चाहिए। सब परिवार सत्संग में बैठने से अच्छे विचारों का दिमाग में, ब्रेन में इंसर्शन होता है, जाता है तो अच्छे विचार होते हैं, परिवार स्वर्ग बन जाता है, परिवार में शांति होती है, स्वर्ग बन जाता है। इस तरह हम बच्चों के दिमाग का माइंड CONDITIONING कर सकते हैं। अब बच्चों का इस तरह विकास करना चाहिए, परिवार कैसे विकास करना चाहिए। ऐसा करने से वो परिवार स्वर्गिक आनंदमय आनंद प्राप्त करता है, स्वर्ग की तरह उसके परिवार बन जाते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वीडियो को ये विराम दे रहा हूँ। Thank you very much. और आप लोगों से एक निवेदन है कि आप लोग शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि दूसरे लोग भी अगर थोड़ा बहुत बार लाभान्वित हुए तो ये मेरे लिए प्रसन्नता का विषय हुआ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।